Hi friend, welcome to PLC. हम लोग 2D array का Examples देख रहे हैं, ठीक है। दो तीन Examples हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर लिया है। आज के इस वीडियो में फोर्थ नंबर Examples को हम कवर करेंगे। इस वीडियो में फोर्थ नंबर Examples में जो प्रोग्राम दिया हुआ है, इस प्रोग्राम को हम लोग बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। Write a program in C for multiplication of two square matrices. दो मैट्रिक्स, यहाँ पे दो मैट्रिक्स के बीच Multiplication का काम करना है। हम लोगों ने जस्ट पिछले वाले Examples में क्या देखा था, दो मैट्रिक्स को कैसे ऐड करते हैं, मतलब दो मैट्रिक्स का एडिशन। हम लोगों ने पिछले वीडियो में दो मैट्रिक्स का एडिशन देखा था। इस वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे, दो मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। आप लोगों ने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा मैट्रिक्स का Multiplication, कुछ रूल्स होते हैं मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने का। तो चलिए पहले हम लोग उस चीज़ को समझते हैं। सबसे पहला बात है, जैसे कि हम लोग तीन नंबर क्वेश्चन में देखे हुए थे एडिशन। जब मैट्रिक्स का एडिशन हम लोगों ने पढ़ा था उस समय ये कंडीशन था कि अगर फर्स्ट मैट्रिक्स फर्स्ट मैट्रिक्स जिस साइज का है उसी साइज का सेकेंड मैट्रिक्स होना चाहिए, ठीक है। यही चीज़ हम लोगों ने सीखा था कि फर्स्ट मैट्रिक्स अगर टू इंटू टू का है तो सेकेंड भी टू इंटू टू का होना चाहिए। फर्स्ट टू इंटू थ्री का है तो सेकेंड भी टू इंटू थ्री का होना चाहिए, तभी जाकर एडिशन का काम होगा, वरना नहीं होगा। उसी तरह से Multiplication का भी कुछ रूल है। अगर जैसे फोर्थ नंबर क्वेश्चन में हम लोग को मल्टीप्लाई का काम करना है, इसमें फर्स्ट मैट्रिक्स फर्स्ट मैट्रिक्स का कॉलम सेकेंड मैट्रिक्स के रो के बराबर होना चाहिए। नियम क्या है, अगर फर्स्ट मैट्रिक्स, एक second, first matrix two into three का है तो सेकेंड मैट्रिक्स कैसा होना चाहिए, सेकेंड मैट्रिक्स थ्री इंटू टू का अगर होगा तो Multiplication हो पाएगा, तो Multiplication हो पाएगा नहीं, Multiplication नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि शर्त क्या है, मतलब कंडीशन, नियम क्या है, फर्स्ट मैट्रिक्स का कॉलम सेकेंड मैट्रिक्स के रो के बराबर होना चाहिए, ठीक है। फर्स्ट मैट्रिक्स का कॉलम सेकेंड मैट्रिक्स के रो के बराबर होना चाहिए। अभी बराबर नहीं है, इसका मतलब अगर ये टू इंटू थ्री का होता तो क्या होता, Multiplication हो पाएगा।
बात समझे ना? तो इन्हीं सब झंझट से बचने के लिए क्वेश्चन में दे दिया गया है स्क्वायर Matrices के बीच में आप Multiplication का काम कर लीजिए। स्क्वायर का मतलब टू इंटू टू का पहला मैट्रिक्स होगा, दूसरा मैट्रिक्स भी टू इंटू टू का ही ले लीजिए, तो किसी तरह का टेंशन नहीं होगा। थ्री इंटू थ्री मतलब रो भी थ्री कॉलम भी थ्री, पहला मैट्रिक्स अगर है तो दूसरा मैट्रिक्स भी थ्री इंटू थ्री का ले लीजिए, ठीक है ना। हालांकि आप लोग इस पे ट्राई कीजिएगा थ्री इंटू थ्री पे या टू इंटू टू पे, हम इस पे बना देते हैं, ठीक है। पहला मैट्रिक्स टू इंटू टू का रहेगा, दूसरा मैट्रिक्स टू इंटू थ्री का रहेगा। हम इसी क्वेश्चन को लेके बना देते हैं, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा, एक मैट्रिक्स किसी और साइज का, दूसरा मैट्रिक्स किसी और साइज का, और कौन सी बातों को ध्यान रखना है ये आपको अब पता है। तो चलिए अब हमें क्या देखना है कि दो मैट्रिक्स के बीच में मल्टीप्लाई कैसे होता है। अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा इस चीज़ को तो आपको पता होगा, लेकिन अगर आपने नहीं पढ़ा है तो हम यहाँ पे एक Multiplication करके दिखा देते हैं, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा-थोड़ा आइडिया लग जाए। तो पहले हम क्या करते हैं, दो मैट्रिक्स बना लेते हैं, फिर मल्टीप्लाई का काम करेंगे। ये एक मैट्रिक्स, इसका नाम आप कुछ भी दे दीजिए, जैसे कि एम वन। दूसरा मैट्रिक्स अब बनाते हैं, दूसरा मैट्रिक्स, इसका नाम दे दीजिए एम टू। इन दोनों के बीच क्या करना है, मल्टीप्लाई का काम करना है, ठीक है। तो पहला एम वन मैट्रिक्स का साइज क्या है, टू इंटू टू का, ठीक है। और दूसरा वाला मैट्रिक्स का साइज क्या है, टू इंटू थ्री का, ठीक है। तो जो कंडीशन होना चाहिए वो कंडीशन फुलफिल हो रहा है। हाँ, इसका जो कॉलम का साइज है इसके रो के साइज के बराबर है, तो ये कंडीशन फुलफिल हो रहा है, तो अब मल्टीप्लाई पॉसिबल है। अब मल्टीप्लाई कैसे करते हैं इस चीज़ को देखते हैं। देखिए मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, एक रो को उठाते हैं और एक कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं। कैसे करना है, एक रो को उठाना है और एक कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कर देना है। अब मल्टीप्लाई कैसे करते हैं इस चीज़ को हम आपको दिखाते हैं। और मल्टीप्लाई करने के बाद जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स बनेगा उसका साइज क्या होगा, तो उसका साइज टू इंटू थ्री का ही होगा। तो टू इंटू थ्री का एक मैट्रिक्स हम बना लेते हैं।
हमने इतना बड़ा मैट्रिक्स इसीलिए बनाया ताकि मल्टीप्लाई हमें करना है इसके अंदर। तो सबसे पहला बात देखिए, समझिएगा इस चीज़ को, समझिएगा क्योंकि इसी टेक्निक पे हम प्रोग्रामिंग करेंगे। टेक्निक क्या है, फर्स्ट मैट्रिक्स का पहला रो सेकेंड मैट्रिक्स के पहले कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर उसके बाद यही पहला रो सेकेंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर यही पहला रो थर्ड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, तो देखिए हम कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। पहला क्या काम होगा, ये जो टू है ये इस थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा, मतलब टू इंटू थ्री, फिर प्लस, फिर ये थ्री है इसके साथ मल्टीप्लाई होगा इस टू के साथ, तो थ्री इंटू टू, इस सेल का काम खत्म। ठीक है, अब देखिए क्या मतलब कि एक कॉलम का भी काम अब खत्म हो गया, तब दूसरे कॉलम दूसरे कॉलम के साथ होगा, तब क्या है, फिर यही टू इस टू के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो टू इंटू टू, फिर प्लस, फिर ये थ्री इस फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो थ्री इंटू फोर, तो दूसरे कॉलम का काम खत्म। ठीक है, अब फिर थर्ड कॉलम का काम होगा, अब ये टू इस फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो टू इंटू फोर प्लस, फिर अब ये थ्री इस फाइव के साथ मल्टीप्लाई होगा, मतलब फाइव थ्री इंटू फाइव। ठीक है, अब जाकर फर्स्ट मैट्रिक्स का पहला रो का मल्टीप्लिकेशन कंप्लीट हुआ। अब सेम यही काम ये फर्स्ट मैट्रिक्स का सेकेंड रो के साथ होगा। अब ये सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर सेकेंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर थर्ड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, देखिए कैसे करता है। ये फोर इस थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, फिर प्लस ये फाइव इस टू के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर ये मतलब अब इस कॉलम का काम खत्म, फिर ये फोर इस टू के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर प्लस, फिर ये फाइव इस फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा, अब इस कॉलम का भी काम खत्म हो गया। और फिर अब इस कॉलम के साथ ये फोर इस फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा, प्लस ये फाइव इस फाइव के साथ मल्टीप्लाई होगा। इस तरह से मल्टीप्लिकेशन होगा। अब ये पूरा का पूरा कैलकुलेट करके आपको यहाँ लिख देना होगा, मतलब फाइनल वैल्यू क्या होगा, ट्वेल्व। ये पूरा का पूरा कैलकुलेट करके आपको यहाँ पे लिख देना होगा, फाइनल वैल्यू क्या हो गया, सिक्सटीन। यहाँ पे फाइनल वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। यहाँ पे फाइनल वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी टू। उसी तरह ट्वेंटी एट, यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर्टी वन। समझे? मतलब अब हम कह सकते हैं कि जो अब थर्ड मैट्रिक्स जो है, जिसका नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि एम थ्री इसका नाम दे दीजिए। तो थर्ड मैट्रिक्स में रिजल्ट अब क्या मिला, ट्वेल्व, सिक्सटीन, ट्वेंटी थ्री। जो भी फाइनल रिजल्ट है उसको छोड़कर बाकी जो भी है उसको हम क्या कर दिए, मिटा दिए। तो ये रिजल्ट आया कैसे, ये आप अच्छी तरह से देखकर समझ गए, ठीक है। तो अब यही काम हमको क्या करना है, कोड लिख के करना है। अभी हमने क्या किया, पेन से बनाया, जैसे कि हम लोग इंटर में बनाते थे मल्टीप्लिकेशन, लेकिन अब उसके लिए कोड लिखना है, मतलब प्रोग्राम लिखना है, और प्रोग्राम ही ये सब काम कर देगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग कोडिंग करने के लिए चलते हैं। तो कोडिंग करने के लिए सबसे पहला काम हमें क्या करना है, दो मैट्रिक्स बना लेना है। तो चलिए मैट्रिक्स बनाते हैं। मैट्रिक्स बनाएंगे और उसमें इनिशलाइज कर देंगे, ठीक है। डाटा हम क्या करेंगे, इनिशलाइज करेंगे। तो पहला मैट्रिक्स का नाम देते हैं एम वन और इसका साइज क्या है, टू इंटू टू। ये पहला मैट्रिक्स है, इसमें इनिशलाइज कर देते हैं। तो इनिशलाइज वही डाटा करते हैं इनिशलाइज जिस पे अभी हम लोगों ने काम किया, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसी लाइन में, इसी लाइन में हम दूसरा मैट्रिक्स बनाते हैं एम टू। इसका साइज क्या है, हम्म, इसका साइज है टू इंटू थ्री का, तो टू इंटू थ्री, ठीक है, टू इंटू थ्री का है। और इसमें भी क्या करते हैं, हम इनिशलाइज कर देते हैं, ठीक, वही सब डाटा इनिशलाइज करते हैं जिस पे हम लोगों ने काम किया। Three two four two four five, ठीक है। चलें, और एक थर्ड मैट्रिक्स हमें चाहिए तो यहीं पे कॉमा देकर हम थर्ड मैट्रिक्स भी बना सकते हैं। तो एम थ्री, तो ये एम थ्री का साइज कितना होना चाहिए, टू इंटू थ्री का, ठीक है, टू इंटू थ्री का। हाँ, अब हमें लूप लगाना होगा, तो ये नेस्टेड लूप पे काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें तीन लूप की आवश्यकता होती है, तो हमें तीन लूप को चलाने के लिए तीन वेरिएबल चाहिए, तो इसको अलग ही डिक्लेयर कर लेते हैं, आई जे के, तीन वेरिएबल हम बना लेते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम मेरे पास दो मैट्रिक्स बन गया है और इसके Multiplication के लिए कोड लिखना है, ठीक है, इसके Multiplication के लिए कोड लिखना है। तो चलिए कोड हम लिखते हैं। पहले हमें इसके अंदर नेस्टेड लूप के अंदर एम थ्री जो मैट्रिक्स है उसको क्या करना होगा, उसमें पहले से वैल्यू डाल देना होगा। जैसे कि उसमें जीरो पहले से हम क्या करेंगे, पहले से उसमें जीरो डाल देंगे, जीरो असाइन कर देंगे। उसके बाद जो भी Multiplication का काम होगा वो काम करेंगे, ठीक है। जीरो हम इसीलिए डाल देते हैं ताकि गार्बेज वैल्यू हमें डिस्टर्ब ना करे, ठीक है। इसीलिए पहले हम क्या करते हैं, इसमें जीरो डाल देते हैं। ये हमने जीरो डाल दिया। अब इसके बाद हमें क्या करना होगा, Multiplication का काम करने के लिए एक और फॉर लूप लगाना होगा। इसमें के वेरिएबल को यूज करेंगे, फिर के प्लस प्लस। तो ये रहा लूप का अरेंजमेंट। अब इस जो थर्ड लूप है, नेस्टेड लूप का जो सबसे अंदर वाला इनर लूप है, इसके अंदर Multiplication का काम होगा। तो अब Multiplication का काम करते हैं। तो M three I J equal to M three, ये काफ़ी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, तो इसीलिए आपको एकदम ध्यान से एक एक चीज़ को एक दो बार देख कर समझना होगा, तब जाकर ये चीज़ समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे लॉजिक क्या लगा रहे हैं ये देखिएगा। एम थ्री पहले क्या लिखे, M three I J equal to M three I K, sorry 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 एक सेकेंड, यहाँ पे आई जे ही होगा, ठीक है। हम्म, अब इसके बाद प्लस लगाना है, ठीक है, क्योंकि अब Multiplication किसके किसके बीच में है, एम वन, किसके किसके बीच में, एम वन। तो यहाँ पे आई के का यूज करना है, ठीक है। थर्ड लूप का जो वेरिएबल है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिएगा इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। एम वन में क्या कर रहे हैं, आई के का यूज कर रहे हैं, into M two, M two variable, M two जो मैट्रिक्स है इसमें हम किसका इस्तेमाल कर रहे हैं, के जे का। इस चीज़ को जब ड्राई रन कराइएगा तब आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा कि आखिर ये जो, ये जो लाइन है मल्टीप्लिकेशन के लिए जो ये लाइन लिख रहे हैं, ये लाइन कैसे काम कर रहा है और कैसे दोनों मैट्रिक्स के वैल्यू को उठा रहा है और मल्टीप्लाई भी कर रहा है और एम थ्री मैट्रिक्स में स्टोर भी कर रहा है, ठीक है। ये तीनों काम कर रहा है ये लाइन। तो ये जो आपको नेस्टेड लूप का जो अरेंजमेंट अभी दिख रहा है, इस नेस्टेड लूप में कितने लूप हैं, तीन। ये तीन लूप का जो अरेंजमेंट आपको दिख रहा है, इसका काम केवल क्या है, मल्टीप्लाई करना, बस मल्टीप्लिकेशन कर रहा है। अब मल्टीप्लिकेशन होकर एम थ्री में स्टोर हो जाएगा सारा डाटा। अब आपको फाइनली क्या करना है, एम थ्री को प्रिंट करा लेना है, ठीक है। तो अब किसी मैट्रिक्स के डाटा को कैसे प्रिंट करते हैं ये आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है। चलिए तो हम क्या करते हैं, इसको प्रिंट कराते हैं। इस प्रिंट की ज़रूरत नहीं है, इसको हमने क्या किया, हटा दिया। तो प्रिंट करने के लिए हमको क्या करना होगा, नेस्टेड लूप की ज़रूरत होगी। तो चलिए हम यहाँ से क्या करते हैं, नेस्टेड लूप कॉपी कर लेते हैं। अब इसके अंदर हमको काम करना है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कर्ली ब्रेसेस का जो पेयर है उसको तैयार कर देते हैं, क्योंकि कॉपी पेस्ट किए हैं तो नीचे वाला कर्ली ब्रेसेस हमें नहीं मिल पाया है। तो इसके अंदर हमको प्रिंट करना है, किसको प्रिंट करना है, एम थ्री को। तो प्रिंटफ लगाइए, प्रिंटफ। चलिए ये क्या कर रहा है, प्रिंट कर दे रहा है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, इसको रन कराते हैं। अब रन कराते हैं, देखिए रिजल्ट आपको मिलता है कि नहीं। हमने रन कराया पर रिजल्ट देखिए, रिजल्ट कैसा आया। रिजल्ट जैसा आना चाहिए था वैसा रिजल्ट नहीं आया, मतलब प्रोग्राम कहीं ना कहीं गलत हुआ है। तो चलिए पहले उस एरर को ढूंढते हैं। तो देखिए एरर है कहाँ पे, एक सेकेंड इसको मिटा दें। यहाँ पे के लेस देन जे है, यहाँ पे गलती मिस्टेक से जे हो गया है। यहाँ ये के कितना तक चलेगा, ये रो तक चलेगा, याद रखिएगा रो तक। रो अगर दो रो का मैट्रिक्स है तो दो, दो तक चलेगा। तीन रो का अगर मैट्रिक्स रहता तो ये तीन तक चलता। बस ये जरा सा एरर था जिसके कारण से क्या हो रहा था, प्रोग्राम गलत हो रहा था। अब इस चीज़ को रन कराते हैं, अब देखिएगा देखिए अब ये प्रॉपर वर्क कर रहा है, ये मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन सही काम कर रहा है और एकदम जो रिजल्ट आया है दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन, ये एकदम रिजल्ट हंड्रेड परसेंट सही है। तो ये रहा मल्टीप्लिकेशन का प्रोग्राम, ठीक है। देखिए ये प्रोग्राम बुक्स वगैरह में देखिएगा तो काफ़ी लंबा भी मिलेगा। कारण क्या है कि सबसे पहले मैंने क्या किया है, मैंने इनिशलाइज किया है, ठीक है। यहाँ पे दोनों एरे में, दोनों, अ, Two Dimensional Array बोलिए या मैट्रिक्स बोलिए, दोनों मैट्रिक्स में हमने क्या किया है, इनिशलाइज किया है। अगर यूज़र से आप लेते हैं वैल्यू तो फिर इसके लिए आपको नेस्टेड लूप लगाना होगा। तो दो दो नेस्टेड लूप, मतलब एक मैट्रिक्स में लेने के लिए एक पेयर ऑफ नेस्टेड लूप लगेगा, फिर दूसरे मैट्रिक्स में इनपुट लेने के लिए फिर दूसरा पेयर ऑफ नेस्टेड लूप लगेगा, ठीक है। फिर अब उसके बाद नीचे आप मल्टीप्लिकेशन के बाद रिजल्ट ऐसा प्रिंट करना चाहते हैं कि पहले एक मैट्रिक्स प्रिंट हो जाए, फिर दूसरा मैट्रिक्स प्रिंट हो जाए, फिर तीसरा जो रिजल्ट वाला मैट्रिक्स है जो नीचे आउटपुट में आया था वो प्रिंट हो जाए। तो फिर, फिर उसके लिए आपको नेस्टेड लूप फिर इसके लिए एक लगाना पड़ेगा, फिर नेस्टेड लूप इसके लिए लगाना पड़ेगा, और एक नेस्टेड लूप ये जो लगा हुआ है वो इसके लिए है ही, ठीक है। तो इस तरह से प्रोग्राम काफ़ी लंबा हो जाता है। अगर आप समझ जाइएगा एक बार तो लंबा करना हो या छोटा करना हो वो आपके हाथ में है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आ, नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए थैंक यू।